ओम शांति। आज 10 फरवरी 2022 आज की साकार मुरली रंगीन बड़े बड़े अक्षरों में पढ़ें, सुने और मंथन करें। मीठा मीठा बाबा कहते मीठे बच्चे, बाप को जानो, बाप को जानो, जानी जाननहार भल कहते हैं।
जानो।
बाप जो जानी जाननहार है वो कहते हैं, परंतु हर एक को अपना समाचार जरूर देना है। बाबा जानी जाननहार है, सब कुछ जानता है, परंतु हर एक को अपना समाचार जरूर देना है। क्यों देना है?
ताकि बाबा का आया का पता चले।
हम्म,
बाबा आया है ये सबको पता चले।
क्या कहा है बाबा ने? ये तो नहीं कहा है बाबा ने। हाँ, तो बाबा को क्यों समाचार देवे हम?
तो बाबा
अपना समाचार बाबा को क्यों देवे? बाबा जानता तो है, फिर उसको हम बताएँ।
तो जानी जानन हार, जानी जानन हार है वो।
हाँ जी, हाँ,
अंतर्यामी सब कुछ जानता है, सब कुछ करा सकता है।
फिर, फिर
फिर क्यों कहता है क्यों भाई विश्व तू अब बाप आया है।
हाँ, नहीं, ये नहीं, आपने बात नहीं समझी।
ताकि हमारे में कोई ताकि हमारे में कोई कमियाँ हो तो वो निकल जाए भैया।
अरे सुन तो लेना ताता
बाबा कहते मीठे बच्चे बाप को जानी जाननहार भल कहते हैं, वो सब कुछ जानता है, परंतु हर एक का आपको अपना समाचार जरूर देना है।
अपना
अपना समाचार बाबा को जरूर देना है। फिर क्या जरूरत है देने की जब उसको पता है?
सबको बता सबको बताना सबको बताना है कि मैं आत्मा हूँ, आप भी आत्मा हैं, एक ही घर से आए हैं।
जी, अरे बस बात ही नहीं समझे अभी तक,
अरे भाई भाई इसलिए देना ताकि हमारे में कोई कमियाँ हैं तो वो बाबा हमारी कमियाँ दूर करे।
ये भी नहीं करेगा
बाबा दूर थोड़ी करता है।
तेरी कमी सारी दूर कर देगा वो।
बाबा, तो एक भी कमी दूर ना करे।
विकर्म विनाश तो बाबा के उससे आने से ही हुए है ना।
श्रीमत पर चलेंगे।
नहीं मेरे भाई, बात ही नहीं समझते आप,
ये ना समझे।
क्योंकि कर्म विनाश बाबा के आने से बाबा तो नहीं करेगा ना। बाबा को पता है कि ये क्या ठीक है क्या गलत है, परंतु बाबा कहते हैं फिर भी परंतु हर एक को अपना समाचार जरूर बताना है। बाबा को बताना है कि मेरे से आज क्या गलतियां हुई, मेरे से क्या क्या सुधार हुआ, मेरे में अभी क्या क्या गलतियां हैं, ये बाबा को जरूर बताना है।
चार्ट बन पूरे
मतलब ये क्वेश्चन है कि क्यों बताएं जब बाबा सब कुछ जानता है।
क्योंकि जब तक हमें सेल्फ रियलाइजेशन नहीं होगा, हम स्वयं महसूस नहीं करेंगे कि हमारे में ये ये गलतियाँ हैं, तब तक हम अपने आप को सुधारेंगे नहीं। आज तक हम क्या करते आए, हम दूसरों को दोष देते आए, तेरे कारण, तेरे कारण, तेरे कारण, ये सब कुछ हुआ तेरे कारण, अपना का मेरा कोई कारण नहीं है, मैं तो एकदम दूध का धुला हुआ हूँ जिसमें कोई गलती नहीं है, ये सारी गलतियाँ तेरे कारण ही तुम्हें सब कुछ है।
दूसरा को दोषी ठहराए।
जब तक हम दूसरे को दोष ठहराते रहेंगे, हम दोष किसका निकालेंगे? दूसरे के दोष हम निकाल नहीं सकते, हम अपने आप को ठीक नहीं कर सकते। हमें यदि सुख मिल रहा है तो उसका जिम्मेवार भी मैं हूं, हमें यदि दुख मिल रहा है तो उसका जिम्मेवार भी मैं हूं। ठीक है कि नहीं? सुख का भी जिम्मेवार मैं हूं, दुख का भी जिम्मेवार मैं हूं। गलती मैंने की है तो मुझे दुख मिल रहा है। बाबा क्या करेगा? बाबा हमारी किसी भी दुख को दूर नहीं करता, वो तो सिर्फ रास्ता दिखाता है, हम उस रास्ते पर चले चले ना चले, चले हमारी मर्जी, ना चले हमारी मर्जी। तो जब हम महसूस करेंगे, बाबा को बताएंगे कि बाबा आज मेरे से ये ये गलतियां हो गई, मेरे से गलतियां, मैंने दूसरे का समाचार नहीं देना कि उसने ऐसे किया, उसने ऐसे किया, मतलब दूसरे की हम कल, कल की उसमें भी था, दूसरे की हम गलतियों को देखते हैं तो ये भी परचिंतन है। हमने किसी में कोई गलती नहीं देखनी, हमने देखनी है तो सिर्फ अपनी गलती देखनी।
अपने उनको सुधार,
समाचार देंगे तो सावधानी मिलेगी, क्योंकि मुरली में रोजाना क्या मिलती है हमें?
सावधान।
सावधानी मिलती, क्योंकि सब सावधानी हमें समझ में तब आएगी जब हमने रियलाइज किया होगा, वरना रोजाना कहता रहता है बाबा, हमारे में सुधार नहीं आएगा। सावधानी हमें समझ में ही तब आएगी कि मैंने रात को बाबा को बताया कि ये मेरी कमियां हैं और बाबा ने आज मुझे बताया कि ये कमी ऐसे निकलेगी।
क्योंकि जवाब तो मुरली में मिलेगा और मुरली में समझ में तब आएगा जब मैंने बीमारी पहचानी है और बा-, बीमारी बाबा को बताई है तो मैंने बीमारी पहचानी है। यदि मैंने बीमारी ही नहीं पहचानी है तो इलाज किस चीज का मिलेगा? प्रश्न, बेहद सृष्टि को स्वर्ग बनाना है, इसलिए सेंसिबल बच्चों का काम क्या है? समझदार बच्चों का क्या काम होगा? इस बेहद सृष्टि को क्या बनाना है हमें? स्वर्ग बनाना है, तो इस सेंसिबल बच्चों का काम क्या है? उत्तर, हर एक का यथार्थ समाचार देना। हर एक का यथा समाच-, यथार्थ समाचार बाप को देना। बाप को ठीक समाचार देंगे तो बाप शिक्षा देंगे, ठीक समाचार देंगे तो बाप क्या करेंगे? शिक्षा देंगे। तो बाप शिक्षा देंगे कि तुम्हारे में ये भूत है, इस कारण डिससर्विस होती है। अपनी चलन सुधारो, देह अभिमान की इच्छाओं का त्याग करो, बेहद सृष्टि को स्वर्ग बनाना है, इसलिए सबके प्रति बाप की यही दृष्टि रहती कि सबको ज्ञान दो, गरीबों पर तो खास ध्यान रहता है, ध्यान रहता है। गीत, मुझको सहारा देने वाले तेरा शुक्रिया। ओम शांति। जो अच्छे पुरुषार्थी निश्चय बुद्धि हैं वे तो समझ जाते हैं, वे तो समझ जाते हैं कि बरोबर परम पिता परमात्मा जिसकी बंदगी करते हैं उनकी ही महिमा है। सारी दुनिया जिसकी बंदगी करती है उनकी ही महिमा है। जो, जो भी होकर जाते हैं उनकी महिमा गाते हैं। कर्तव्य के ऊपर किसकी महिमा को जानते हैं, किसकी महिमा को नहीं जानते। किसकी महिमा को जानते हैं, किसकी महिमा को नहीं जानते। तुम बच्चे तो सबकी महिमा को जानते हो। बाबा को कहा जाता है जानी जानन हार। बाबा को कहा जाता है जानी जानन हार। परंतु जानी जाननहार का अर्थ बच्चे पूरा समझते।
कितने बच्चे समझते हैं हमारे दिल की बातें तो बाप जानते ही होंगे। सारे बच्चे क्या समझते हैं? बाबा हमारे दिल की बात सारी जानता होगा। हम फिर क्या लिखें? पता तो है उसको कि मैंने ये ये गलतियाँ की है, फिर हम क्या लिखें? परंतु ये रॉन्ग है, ये गलत है।
तो
बाप तो एक है, बाप तो एक है।
एक है।
इतने सब ढेर बच्चों के संकल्पों को रीड करेंगे क्या? भाई एक बाप है ना, ढेर सारे बाप थोड़ा है। फिर वो इतने सारे बच्चों के इसके दिल में क्या है, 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 इनको बैठकर रीड करेगा कि वो क्या सोच रहा है, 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 वो क्या कर रहा है, वो क्या कर रहा है।
का काम
इसीलिए दुनिया वालों ने क्या किया, उन्होंने एक चित्रगुप्त बिठा दिया जो हर एक का सारा दिन भाग्य लिखता रहता है। सोच करके देखो एक एक क्या क्या कर रहा है, कैसे लिखेगा, कैसे लिखेगा, कैसे उसको पता लगेगा। इसलिए उन्होंने देखा कि भगवान सारे काम कैसे करेगा, उन्होंने उसको एक डिपार्टमेंट बना के दे दिया कि धर्मराज भी है, यमराज भी है, छोटे यमराज भी हैं, चित्रगुप्त भी है। चित्रगुप्त के बाद संदेश लाने वाले कौन है? हाँ जी, कौन पहुंचाता है उसके पास संदेश के कौन क्या कर रहा है, कौन क्या कर रहा है?
ये पाँच भूत
भाई हमारे सूरज और चाँद वही देख सकते हैं सारी पृथ्वी को कि कहाँ क्या कर रहा है। वो कैमरे हैं जो घर में लगाए जाते हैं, है नहीं?
हम्म।
वो सारा दिन देखते रहते हैं क्या कौन कर रहा है।
कौन क्या कर रहा
हाँ, और वो सूरज जो है रात को लिखवाता रहता है, चंद्रमा दिन में लिखवाता रहता है। उन्होंने ये लिख दिया, उनको क्या पता कि ये तो 24 घंटे चलते ही रहते हैं। इसीलिए अर्क दिया जाता है। अर्क क्यों दिया जाता है? मैंने व्रत रखा है, हे भगवान चंद्रमा देवता निकल आया ना तो देख ले, मैं अभी तक भूखी थी, लिखवा दियो चित्रगुप्त को कि मैंने व्रत रखा, मेरे पति को मत मारियो।
हम्म।
मैंने एकादशी का व्रत रखा, सूरज भगवान देख अर्क दे रही हूँ, 24 घंटे से मैं भूखी हूँ, लिखवा दियो।
हाँ।
ये अर्क देने का मतलब यही था और कुछ नहीं था।
नहीं था।
तभी तक खाना नहीं खाते जब तक चंद्रमा को अर्क ना दे।
चंद्रमा ना
भाई अर्क देने वाला लिखवाना, लिखवा दे मेरा वहां पर चित्रगुप्त के पास कि मैं इतनी अच्छा हूं।
पूरा डिपार्टमेंट बना के रख दिया। ना चंद्रमा लिखवाता, ना सूरज लिखवाता, ना चित्रगुप्त है, ना धर्मराज है, ना कुछ है। आप बताओ क्या करेगा, उसको कौन बताएगा, कैसे बताएगा? तो समझते हैं ये कैसे पढ़ते हैं। बाप तो यहाँ आते हैं, आकर टीचर रूप में पढ़ाते हैं, तो समझते हैं ये कैसे पढ़ते हैं, निश्चय बुद्धि है वह नहीं। ऐसे नहीं कि वहां परम धाम में बैठ यहाँ ख्यालात चलते हैं। इसलिए बाबा कहते हैं मुझे याद करना हो तो कहाँ याद करो? परम धाम में। मतलब ये परम धाम में याद करने का मतलब क्या है कि मैं संकल्प ही नहीं चलाता हूं कि कौन क्या कर रहा है।
मेरी
जो कुछ भी जो कर रहे हैं वो ठीक कर रहे हैं, तभी वो शांत रह सकता है। आपको यदि पत, ध्यान में चले कि काम वहां चल रहे हैं, वो मजदूर ये कर रहा होगा, वो आराम कर रहा होगा, वो काम नहीं कर रहा होगा, आपकी वहां घर बैठे नींद खराब। कंपनी के मालिक को ये रहे कि मेरे काम में पता नहीं गड़बड़ तो नहीं हो रही होगी, तो कंपनी के मालिक को तो नींद
आएगी।
आएगी नहीं।
आजकल तो कैमरे लग रहे हैं।
कैमरे भी आके देखेगा तो पता लगेगा, तब तक जो होना है वो हो चुका।
नहीं, वहीं से पता चल जाता है, वहीं से चल जाता पता,
परंतु क्या है कि बाबा कहते बच्चे मैं बिल्कुल भी ये संकल्प ही नहीं करता कि कोई क्या कर रहा है, जो भी कर रहे हैं वो एक्यूरेट कर रहे हैं, तभी वो संकल्प रहित रहते। मेरा कोई भी एक्टर जरा भी गलती नहीं कर सकता, तो निसंकल्प होते।
अभी शांत रह सकता।
हाँ, कैमरे में देख रहा है तो भी उसकी नींद खराब, वो देख रहा है ना कैमरे से, तो नींद तो नहीं कर सकता वो, आराम तो नहीं कर सकता, निसंकल्प तो नहीं हो सकता। लिखते हैं बाबा हम क्या समाचार दें, आप तो सब कुछ जानते हो। बाबा कहते नहीं, अपनी चलन का, पढ़ाई का समाचार देना है और पढ़ाने वाले को थ्रू ये ब्रह्मा पोस्ट ऑफिस द्वारा पूछना है। ऐसे नहीं कि आप तो सब कुछ जानते हो, हम बाबा से छिप नहीं, छिपे नहीं रह सकते, नहीं। इसको अंधश्रद्धा कहा जाता है। इसको क्या कहा जाता है?
हाँ जी सर।
अंधश्रद्धा, अंधविश्वास। ये समझना कि परमात्मा सब कुछ जानता है, ये अंधविश्वास।
बाबा को ब्रह्मा द्वारा समाचार देना है। अनेक प्रकार के बच्चे हैं ना, ये हर एक को अपना समाचार देना है। इसलिए हर सेंटर्स से पूछते हैं बारह मास के आने वाले का रजिस्टर और हर एक का ऑक्यूपेशन लिखकर भेजो। अगर बाबा जानते हो तो क्यों पूछे, क्यों कहें कि आप लिख करके भेजो? जो कुछ उनको जानना है वे इनको भी जानना है, ब्रह्मा बाबा को भी जानना है। थ्रू तो इनके है ना, ट्रंक कॉल भी थ्रू होता है। आपने तो शायद नहीं देखा होगा, ट्रंक कॉल होता था पहले, सुना है ट्रंक कॉल?
पहले वो वहाँ पे जाता था ना हेड में, फिर उसमें समाचार
हाँ, हम पोस्ट ऑफिस में फोन करके बताते थे इस नंबर पर हमारी बात कराओ, तो फिर वो नंबर मिलाते थे, फिर हमारे पास नंबर, अ, डायल बजती थी कि आप बात करो। तो उसमें जो पोस्ट ऑफिस में होता था सुनने वाला, वो जो मिलाने वाला होता था, वो हमारी बात सुन सकता था।
उसको सुन सकता।
ठीक है, ऑपरेटर को चाहिए तो सुन सकता है, यदि वो सुनना चाहे तो सुन सकता है, बाकी वो लगभग सुनते नहीं है। परंतु माना है चाहे तो सुन सकते हैं, परंतु मना है चाहे तो सुन सकते हैं, उनके पास आवाज ठीक आता है तो यहां भी हर एक का समाचार सुनाना, हर एक को समाचार सुनाना है। बीच में किसको पता नहीं पड़ता फिर तो फिर बीके मुकर्रर है, ब्रह्मा कुमारी मुकर्रर है समाचार देने के लिए। जो ज्ञान में परिपक्व अनन्य बच्चे हैं उन्हों का काम है पूरा समाचार देना। हर एक को कारखाने का समाचार देना है। जो सेंसिबल बच्चे हैं वो लिखते भी हैं बाबा, फिर शिक्षा देंगे, नहीं तो चाल सुधरेगी नहीं, नहीं तो क्या नहीं सुधरेगी। पूरा गुण धारण नहीं करते हैं, देह अभिमान बहुत है, इच्छाएं बहुत हैं, देह अहंकार की। सेंसिबल बच्चे झट समाचार देते हैं कि ये ये कारण है जो डिसर्विस होती है, बाबा सावधानी देंगे, ये भूत है निकालो, नहीं तो पद भ्रष्ट हो जाएगा। बाबा है बेहद सृष्टि को स्वर्ग बनाने वाला, सबके लिए ये दृष्टि रहती है कि तो इनको उठाएँ। गरीबों पर खास ध्यान जाता रहता है, दान हमेशा गरीबों को किया जाता है, गरीब ही निमित्त बने हुए हैं, राजाई स्थापन हो रही है। राजाई स्थापन हो रही है। प्रजा तो बहुत होती है, ब्रिटिश गवर्नमेंट थी तो बड़ौदा, ग्वालियर आदि के जो राजाएँ थे, एक राजा रानी, वजीर और बाकी प्रजा थी। कोई को 20 लाख प्रजा, कोई को 30 लाख प्रजा, नंबरवार थी। तो दरबार में सब राजाओं को बुलाते थे, दरबार भी नंबरवार बैठती थी। महाराजाओं की लाइन अलग, राजाओं की अलग, राय बहादुर, राय साहब आदि बहुत टाइटल वाले होते हैं नंबरवार। ये भी ऐसे हैं, ऊँचे ते ऊँचा बाप, उनका तो सबको रिगार्ड रखना है। बाप ही आकर कल्प कल्प भारत को हेवन बनाते हैं, भारतवासी बाप को गाली देने लग पड़ते हैं। सतो प्रधान से सतो रजो तमो में गिरना ही है जरूर। तो ऊँचे ते ऊँचा है भगवान। फिर उनसे ताल्लुक रखने वाले हैं ब्रह्मा विष्णु शंकर। सूक्ष्म वतनवासी झाड़ का तो पता होना चाहिए ना। ब्रह्मा विष्णु शंकर सूक्ष्म वतनवासी झाड़ का तो पता होना चाहिए ना। लाइन समझ में आई है? सबसे ऊँचे ते ऊँचा है भगवान, फिर उनसे ताल्लुक रखने वाले हैं, उनसे बीच में जोड़ने वाले हैं ब्रह्मा विष्णु शंकर। ये है सूक्ष्म वतनवासी, ये है संकल्प की दुनिया वाले। ये कैसे जोड़ते हैं? ये तो है ही नहीं।
ये तो पता ही नहीं कहीं नहीं फिर कैसे?
ये कैसे जोड़ते हैं?
संकल्प
बहुत गुये जवाब दिया है इसके अंदर कि ब्रह्मा के ही तो तीन रोल है ना, थ्रू ब्रह्मा, मतलब आप ब्रह्मा बाबा को सुनाएँगे तो वो मेरे पास पहुँच जाएगा, मतलब इसके बिना नहीं पहुँचना। तो ब्रह्मा विष्णु शंकर, क्योंकि संगम युग पर पूरे सौ साल या हम कहें निन्यानवे साल परमात्मा और हमारे बीच का जो जोड़ने वाला कड़ी है वो ब्रह्मा है। चाहे वो साकार प्रजापिता ब्रह्मा है, चाहे वो आकारी ब्रह्मा या शंकर है, या वो श्री कृष्ण सो विष्णु है।
या विष्णु व श्री कृष्ण है। ये तीनों रूपों में इस समय जो बिचौलिया है, क्योंकि ये है ना सूक्ष्म वतन में, भले उसने कृष्ण के रूप में जन्म ले लिया है, परंतु अभी भी वो सूक्ष्म वतन में सारा काम कर रहा है, सूक्ष्म रूप से सारे काम कर रहा है। परमात्मा नहीं आता, परमात्मा सिवाय डायरेक्शन के कुछ नहीं देता, एक ईंट उठा के इधर से उधर नहीं रखता, एक तिनका यहाँ से उठा करके उधर नहीं रखता।
मेहनत तो खुद ने करनी पड़ेगी।
हाँ,
पता नहीं।
झाड़ का तो पता होना चाहिए ना। तो ये सूक्ष्म वतनवासी ब्रह्मा विष्णु शंकर, ये क्या है? बिचौलिया। तो ब्रह्मा बिचौलिया है और कोई बिचौलिया बनाया नहीं। बाप को ही इस झाड़ का नॉलेज कहा जाता है, नॉलेजफुल कहा जाता है, और कोई में भी नॉलेज नहीं। तो ऊँचे ते ऊँचा बाप, फिर ब्रह्मा विष्णु शंकर, फिर प्रजापिता ब्रह्मा और जगत अंबा। ध्यान दीजिए कितना बीच में लिंक जोड़ दिया कि फिर प्रजापिता ब्रह्मा और जगत अंबा। मात पिता मशहूर है, जगत अंबा सरस्वती है ब्रह्मा की बेटी। मतलब प्रजापिता ब्रह्मा और जगत अंबा अलग, और ब्रह्मा विष्णु
अलग।
और महेश अलग। इसीलिए जो हमारे ये चित्र बने हुए पुराने, उसमें एक बिंदी है सबसे ऊपर मोटे वाली शिव बाबा, फिर उसके बाद तीन बिंदियाँ हैं, फिर उसके बाद दो बिंदियाँ हैं, उसके बाद दो बिंदियाँ हैं। ये बात ये स्पष्ट करती है कि ब्रह्मा विष्णु दो नीचे साकार में दो बिंदियाँ हो गई, ऊपर जो तीन बिंदियाँ लगाई हैं वो ये बताने के लिए ये ब्रह्मा है, ये विष्णु है, ये शंकर है। परंतु ये तीनों रोल एक ब्रह्मा के हैं, ये तीनों रोल एक ब्रह्मा के हैं, तीन आत्माएँ नहीं है। ये राज बाद में खोला, ये राज बाद में खोला।
बाद में है एक ही तीन रोल प्ले करता है।
हाँ, जगत अंबा सरस्वती है ब्रह्मा की बेटी, उनका नाम भी एक, उनका भी एक नाम होना चाहिए। कोई अंबा कहते हैं, कोई काली कहते हैं, कोई सरस्वती कहते हैं, बहुत नाम रखे हुए हैं। ये है प्रजापिता ब्रह्मा और फिर बी के सरस्वती, ब्रह्मा कुमारी सरस्वती। दिखाते भी हैं सरस्वती के पास सितार है। पहले पहले मुख्य गॉडेज ऑफ नॉलेज, जैसे इनको ज्ञान की मुरली दी है, उनको फिर सितार दी है। पहले पहले मुख्य गॉडेज ऑफ़ नॉलेज सरस्वती जगत अंबा। कौन सी नॉलेज है? राजयोग की। इनको किसने दी? ज्ञान सागर ने। ज्ञान सागर बाप से ये ब्रह्मा भी सीखा तो बच्चे भी सीखे। वे फिर ज्ञान ज्ञानेश्वरी से राज राजेश्वरी बनती है। तत्व ऐसे ही तुम्हारा है। ब्रह्मा और सरस्वती दोनों हुए ज्ञान ज्ञानेश्वरी। ईश्वर से सहज राजयोग का ज्ञान पाकर राजाई पाई। तत्व ऐसे ही तुम। लक्ष्मी नारायण अकेले थोड़े ही होंगे। ये राजाई स्थापन हो रही है, कितने ब्राह्मण ब्राह्मणियाँ हैं, पढ़ रहे हैं, जो फिर पूज्य राजा रानी बनेंगे। फिर सतो प्रधान से सतो में आते दो कला कम, फिर रजो तमो में आकर पूज्य से पुजारी बन जाते हैं। आप पे ही हम सो पूज्य थे, फिर हम सो पुजारी बने। आप पे ही पुजारी बने। ये परम आत्मा के लिए नहीं मानेंगे, ये परमात्मा के लिए नहीं गाएँगे कि आप पे ही पूज्य, आप पे ही पुजारी। वो कैसे पुजारी होगा? उसका तो शरीर ही नहीं है। हम तो हम रजो तमो में आकर पुजारी बन, बने हैं। बाबा ने समझाया, वास्तव में धर्म शास्त्र है ही चार, मुख्य है श्री मत भगवत गीता, माई बाप। बाकी है इनके बच्चे इस्लामी, बौद्धि आदि धर्म वाले ऊंचते ऊंच हैं। गीता फिर इस्लामियों का शास्त्र है। धर्म स्थापना के मुख्य शास्त्र ये हैं। पहले पहले देवी देवता धर्म की धर्म उनका शास्त्र है गीता। उनका सरमोनाइजर है परम पिता परमात्मा। गीता को सुनाने वाला कौन है? परम पिता परम आत्मा। वही ज्ञान सागर ज्ञान सागर है। जरूर उनको ऊंच रखना चाहिए। बाकी हुई बिरादरियाँ, बाकी सब क्या हैं? बिरादरियाँ हैं। देवी देवताओं की मुख्य बिरादरी है, फिर इस्लामियों की, बौद्धियों की बिरादरी। ऊंचते ऊंच तो एक बाप ठहरा। रिलीजियस कॉन्फ्रेंस में पहले तो ऊंचते ऊंच चाहिए, वे धर्म प्राय लोप हो गया है जो फिर अभी स्थापन हो रहा है। स्थापन करने वाला है परम पिता परमात्मा, वे तो निराकार है। हाँ, ब्रह्मा द्वारा कर रहे हैं, गाया हुआ भी है। परमपिता परमात्मा ने ब्रह्मा द्वारा ब्राह्मण रचे। ऐसे नहीं कहेंगे कि कृष्ण ने ब्रह्मा द्वारा ब्राह्मण रचे। परमपिता परमात्मा ने ब्रह्मा मुख द्वारा ब्राह्मण रचे, फिर वही ब्राह्मण सूर्यवंशी चंद्रवंशी बनते हैं, तो सूर्यवंशी चंद्रवंशी धर्म की स्थापना हो रही है।
तुम हो देवी देवता धर्म की बिरादरी, तुम जानते हो, क्या जानते हो? हमारे बाद फिर सेकंड नंबर बिरादरी इस्लामियों की होगी, फिर बोधियों की, ऐसे वृद्धि होगी। ये सब बुद्धि में धारणा चाहिए। जो पास्ट हो गया उसके शास्त्र बनाते हैं। अभी जो कुछ होता है ड्रामा शूट होता जाता है, फिर कल्प के बाद रिपीट होगा। सारी दुनिया की एक्शन शूट हो रही है। फिर 5000 वर्ष के बाद तुम्हारी ये लास्ट एक्ट चलेगी। ये बहुत समझने की बातें हैं। तो ऊंच ते ऊंच शिव बाबा, फिर जगत अंबा और प्रजापिता ब्रह्मा और उनके बच्चे। तीन भाई तो है ना? कौन है तीन भाई?
ब्रह्मा ब्रह्मा विष्णु
ये बहुत समझने की बातें हैं। तो ऊंच ते ऊंच शिव बाबा, फिर जगत अंबा, फिर प्रजापिता ब्रह्मा और उनके बच्चे। तीन भाई तो हैं, बाकी देवी देवता धर्म बड़ा भाई है। तीन भाई किनको बताया है? तीन धर्म। बाबा आकर तीन धर्म स्थापन करते हैं ना, ब्राह्मण धर्म, देवी देवता धर्म और क्षत्रिय धर्म। बाकी देवी देवता धर्म बड़ा भाई है। वैसे कहते हैं ब्राह्मण सबसे ऊँचे हैं और धर्म देवी देवता सबसे बड़ा है। क्यों?
ब्राह्मण तो संगम युग पे है ना, देवी देवता सतयुग सतयुग के शुरू में।
तो ब्राह्मण डायमंड है, देवी देवता गोल्ड है, तो कौन बड़ा है?
गौड़
देवी देव।
ब्राह्मण ब्राह्मण बड़े संगम पे है ब्राह्मण।
ब्राह्मण बड़े हैं। अब तक तो यही कहते आए बाबा कि ब्राह्मण बड़े हैं।
ब्राह्मण सो देवता।
ब्राह्मण की चोटी भी दिखा।
ब्राह्मण ही देवता
ब्राह्मण से ही देवता बनते हैं ना।
हम्म, ब्राह्मण चोटी कहते हैं।
हम्म।
मतलब बाबा आप
तो आज बाबा कहता है देवता धर्म सबसे बड़ा है,
धर्म बड़ा है ना, धर्म तो सतयुग से ही शुरू हुई है ना।
तो ब्राह्मण धर्म तो संगम पर है ना।
संगम पे
फिर ब्राह्मण बड़े हैं परंतु ब्राह्मण धर्म बड़ा नहीं, क्योंकि स्टूडेंट है, सीख रहे हैं।
पचास साल संगम के हो गए, पचास साल।
जिस दिन सीख जाएँगे, हंड्रेड परसेंट बनेंगे तो देवता बन जाएँगे।
तब देवता बनेंगे।
और जब देवता बनेंगे वो धर्म ऊँचा हुआ ना, हंड्रेड परसेंट तो उस समय हुए ना, बाकी तो उनका सारा जो समय था वो पढ़ने में गया ना।
पढ़ने में गए।
बात समझ में आई है? वो बात अलग है कि वहाँ देवता धर्म बनने के बाद फिर गिरना शुरू हो जाएँगे। क्षत्रिय धर्म छोटा है तो ब्राह्मण धर्म भी छोटा, क्षत्रिय धर्म भी छोटा और देवता धर्म बड़ा।
ब्राह्मण धर्म में तो सीख रहे हैं ना।
इसलिए हाँ जी, सीख रहे हैं, सीख रहे हैं, ये ध्यान देना है।
ब्राह्मण धर्म में तो सीख रहे
हाँ, हमारा ब्राह्मण धर्म देवताओं से ऊँचा, क्योंकि हम ईश्वरीय संतान हैं और वहाँ देवताओं के बच्चे हैं। वहाँ हम देवता के बच्चे कहलाएँगे और अब क्या कहलाते हैं? ईश्वर के बच्चे। प्राय लोप हो गया है, जरूर जब ना रहे तब तो इस धर्म की स्थापना करूँ। आज आदि सनातन देवी देवता धर्म नहीं है तब तो मैं आकर के उसकी क्या करूँ? स्थापना करूँ। बाकी सब खलास हो जाए। देवी देवता धर्म होता है तो और कोई धर्म नहीं होता, और कोई भाई होते नहीं, सिर्फ आदि सनातन देवी देवता धर्म वाले होते हैं। ये बाद में होते हैं। एक ही बाप रचयिता है, एक ही रचना है। बाप कहते हैं मैं फिर से राजयोग सिखाने आया हूं। तुम जानते हो विनाश के लिए ये महाभारी महाभारत लड़ाई भी खड़ी हुई है, खड़ी हुई। तुम बच्चे ड्रामा को अच्छी रीति जानते हो। ये सब पढ़ाई की बातें हैं। यहाँ ऐसी कोई चीज होती नहीं जो चोर आकर उनसे कुछ सोना आदि लूटे। बैंक मंदिरों में है, परंतु यहाँ कोई सोना चांदी नहीं। जो भी है सब खर्च कर दो, सेवा में लगा दो। किसके लिए रखना? ये तो पाठशाला है। पाठशाला में किताबें, नक्शे आदि होते हैं। ये भी पाठशाला है, ये नक्शे हैं, डर की कोई बात नहीं। चोर क्या करेंगे? कोई वस्तु तो है नहीं, बाकी तो गाया हुआ है। किन की दबी रहेगी धूल में, किन की राजा खाए, किसी की चोर लूट ले जाए, किसी की आग जलाए। बाप समझा रहे हैं, कितने भी लखपति, करोड़पति, मल्टी मिलियनर हों, सब धन खाक में मिल जाएगा, मिल जाना है।
मिल जाए।
तुम्हारी है सच्ची कमाई, सबसे मल्टी मिलियनर्स तुम हो। तुम ये कमाई साथ ले जाएँगे। तुम जानते हो हम सब कुछ स्वर्ग में ट्रांसफर करते हैं। हम सब कुछ क्या कर रहे हैं? स्वर्ग में ट्रांसफर करते हैं। बाबा को कहते हैं, बाबा हमको फिर स्वर्ग में देना। अब ले लो, स्वर्ग में देना। जैसे पोता चने लेके आता है, दादा चने खा सकते हो? नहीं, अच्छा अब रख लो, मैं आपसे ले लूँगा। क्योंकि दादा खा सकता है तो खा जाएगा, तो उसको तो ना देंगे। तो बाबा अब भोगता है, इसलिए उसको दे दो, वो सारा का सारा आपको वापस दे देगा। खाएगा नहीं वो, तो खा ही नहीं सकता, उसको खाना नहीं आता, दांत ही नहीं।
दांत ही नहीं है। <laughs>
कितनी समझने की बातें हैं, सो भी श्रीमत पर चलना है, गृहस्थ व्यवहार की भी संभाल करनी है, परंतु श्रीमत पर चलना है। मनुष्य बहुत खर्चा करते हैं, कर्जा उठाकर भी तीर्थों पर जाते हैं, वे सब है भक्ति मार्ग की सामग्री।
सामने
ये भी सब अनादि है, गिराने के लिए भी चीजें चाहिए ना, तमो प्रधान में जाना ही है, तब तो मैं आकर समझाऊं, तब तो मैं आकर समझाऊं कि तुमने कितनी गलानी की है, इसलिए दुर्गति को पाया है। फिर से वही चाल चलेंगे जो कल्प कल्प चलते हैं।
चल
ज्ञान और भक्ति, ज्ञान और भक्ति जब पूरी दुर्गति हो जाती है तब सर्व की सदगति के लिए बाप को आना है। ये जप आदि करते करते कला कमती होती जाती है, पूरे काले बन जाते हैं, फिर रात के बाद दिन आता है। ये सारा ड्रामा बुद्धि में रहना चाहिए। मनुष्य जो ज्ञान नहीं उठाते वे तो सिर्फ देखकर ही वाह वाह करते हैं, बाहर गए और खलास, बाहर गए और खलास। इतनी प्रदर्शनी हुई, एक भी निश्चय बुद्धि नहीं हुआ। प्रदर्शनियां पूरी करो, शाम को पता लगता कोई नहीं आ रहा। दो चार पांच दस आ गए तो दो चार पांच दिन के बाद उनमें से भी कोई रुक गया, रुक गया, चले गए, चले गए।
खत्म।
हम्म। फिर बाबा कहते हैं हजारों को समझाओगे तो एक दो रुके।
फ़ोटो में कोई नहीं।
हाँ, कोटों में कोई। इतनी प्रदर्शनी हुई, एक भी निश्चय बुद्धि नहीं हुआ। बल आते हैं समझने के लिए, परंतु निश्चय बुद्धि एक भी नहीं। माया पूरा निश्चय में ठहरने नहीं देती। जैसे बांधेली गोपिकाएं कुमारियां घर बैठे लिखती हैं, बाबा हम तो आपके हो गए, आपको जान लिया है, हम आपके ही हैं, मर जाऊंगी, कब शादी नहीं करूंगी, बंधन के कारण आ नहीं सकती हूं, थोड़ी ही चटक लगने से कैसे निकल पड़ती हैं, और कोई के साथ दस बीस वर्ष माथा मारो तो भी समझते नहीं। ये तो बाबा इक्कीस जन्मों का प्राणदान देते हैं, काल पर विजय पहनाते हैं, वहां अकाले मृत्यु कभी होता नहीं है। तो कितना बाबा की श्रीमत पर चलना चाहिए। दान देना है, औरों का भी जीवन हीरे जैसा बनाना है। बल अपनी अपनी तकदीर है, तो भी मुरली तो जरूर पढ़नी चाहिए। मुरली तो कहां से भी मिल सकती है, एक दिन बहुत भाषाओं में मुरली निकलेगी। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार, स्वयं की उन्नति के लिए अपनी चलन और पढ़ाई का सच्चा सच्चा समाचार बाप को देना है। अपनी और सर्व की जीवन हीरे जैसी बनानी है। नंबर दो, गृहस्थ व्यवहार की संभाल करते श्री मत पर पूरा चलना है। समझदार बन अपना सब कुछ स्वर्ग के लिए ट्रांसफर कर देना है। वरदान, बाप की छत्र छाया के नीचे सदा सेफ्टी का अनुभव करने वाले सर्व आकर्षण मुक्त भाव। जैसे स्थूल दुनिया में धूप व बारिश से बचने के लिए छत्र छाया का आधार लेते हैं, वे है स्थूल छत्र छाया और ये है बाप की छत्र छाया। जो आत्मा को हर समय सेफ रखती है, उसे कोई भी आकर्षण अपनी ओर आकर्षित नहीं कर सकती। दिल से बाबा कहा और सेफ, चाहे कैसी भी परिस्थिति आ जाए, छत्र छाया के अंदर रहने वाले सदा सेफ्टी का अनुभव करते हैं। माया के प्रभाव का सेक मात्र भी नहीं आ सकता। स्लोगन, ऐसे स्वराज्य अधिकारी बनो जो अधीनता समाप्त हो जाए, अधीनता समाप्त हो जाए। विस्तार से जानने के लिए विश्व में 140 देशों में प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें या nine two one three one zero six nine eight six पर केवल टेलीग्राम करें, फोन नहीं। ओम शांति।